हेलो, नमस्ते, जय श्री राम। मैं Gaurav Sharma back again on my channel cook with Gaurav. So आज की रेसिपी है gajar ka halwa. जी हाँ, ये कटे हुए गाजर के पीसेस को देख के ये मत समझना कि मैं सब्जी बना रहा हूँ। हम बनाएंगे gajar ka halwa, बट थोड़ा सा डिफरेंट स्टाइल में ये रेसिपी मैंने बहुत बार सोचा कि मैं भी ट्राई करूँ, ये जो शॉर्टकट मेथड है इससे। तो इसमें हम गाजर को छील लेंगे, बड़े-बड़े पीसेज में काट लेंगे। उसके बाद कुकर में हम करेंगे घी गरम। हाँ, घी गरम जैसे ही होता है उसके बाद सारी कटी हुई गाजर हम इसमें डाल के रोस्ट कर लेंगे। यहाँ पे मैंने ऑलमोस्ट 1 KG गाजर ले रखी है। तो इसको 1 से 2 मिनट तक गरम घी में रोस्ट कर लेंगे, मीडियम फ्लेम पे या कम फ्लेम पे। और उसके बाद यहाँ पे मैंने हाफ लीटर दूध इसमें ऐड करना है, लेकिन अभी हाफ लीटर नहीं कर रहा हूँ, हाफ से भी कम मैंने इसमें ऐड किया है। तो लगभग 200-250 ग्राम दूध डाल के इसको मैं बिसल लगाऊंगा। 2 बिसल लगवानी है इसको, वो भी बिल्कुल सिम आंच पे। और उसके बाद 2 बिसल के बाद देखिए हमारी गाजर बिल्कुल गल गई है। तो जब ये गल के ऐसे हो जाए तो इसको किसी वेट के साथ, यहाँ मैं मैशर के साथ कर रहा हूँ, इसको पूरा स्मूथ कर लो गाजर को, बिल्कुल कचूम्बर जैसे बोलते हैं ना, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, आराम से हो जाएगा ये। और दूध अगर कम होगा तो वो ज़्यादा अच्छे से हो जाएगा। उसके बाद बाकी दूध जो था मैंने इसमें ऐड कर दिया और इसको मीडियम आंच पे पकाते रहिए जब तक दूध आपका पूरा सूख ना जाए, उसका पूरा मावा ना मिक्स हो जाए गाजरों में। तो यहाँ पे मैंने कुछ ड्राई फ्रूट्स डाले थे, मैं यहाँ पे, अ, गरी और बादाम डाल रहा हूँ। तो इनको मैंने गरम घी गरम करके उसको रोस्ट कर लिया था। आप उसको डायरेक्टली भी डाल सकते हो बिना रोस्ट किए हुए। उसके बाद यहाँ पे मैं ऐड कर रहा हूँ इसमें मावा। तो 100 ग्राम मावा है यहाँ पे, तो ये भी मैं इसमें ऐड कर दूँगा। तो इससे क्या होगा कि दूध डाल के उसको पकाने से कम टाइम लगेगा। मावा है तो ऑलरेडी वो है, तो उससे और टाइम बचेगा, और मावा डाल के वैसे भी टेस्ट भी बहुत अच्छा हो जाता है। अब बस, अब क्या करना है, अब पकाते रहिए धीरे धीरे, कभी गैस तेज़ करके कभी कम करके उसको स्टर करते हुए हिलाते हुए उसको अच्छे से पकाते रहिए। इसी स्टेज पे यहाँ पे चीनी भी डाल दीजिए। तो क्वांटिटी मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पे मैंने 1 KG गाजर ली है ऑलमोस्ट, और आधा किलो दूध, 100 ग्राम मावा इसमें मैंने डाला है, और 2.5 कटोरी जो छोटी वाली चीनी की होती हैं वो मैंने भर के इसमें डाली हैं।
और अब इसको पकाते रहेंगे। जैसी कंसिस्टेंसी आपको चाहिए, मेरे को बिल्कुल सूखा हुआ ड्राई जो gajar ka halwa वैसा चाहिए होता है, तो इसको मैं पूरे दूध को पकाऊंगा अच्छे से। उसका पूरा मावा जब बन जाएगा इस तरह से, तो ये मेरा gajar ka halwa बिल्कुल तैयार हो गया। बिना गाजर को ग्रेट किए, बिना टाइम इतना लगाए, कम मेहनत में बहुत अच्छा gajar ka halwa आप बना सकते हो।